हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज हम एक ऐसे साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसके बारे में अब्दुल रज्जाक लिखते हैं कि मुख्य भूमि पर उसका राज्य क्षेत्र इतना विशाल है कि यदि तीन महीनों पे भी उसकी यात्रा की जाए तो तब जाके हम उसकी परिधि को कंप्लीट कर पाएंगे। और इटली के यात्री निकोलो कोंटे लिखते हैं कि नगर की परिधि साठ मील है, इसकी दीवारें पहाड़ों जितनी ऊंची है और अपने आधार पर घाटी को समाये हुए हैं। अनुमान किया जाता है कि इस नगर में नब्बे हजार लोग अस्त्र शस्त्र धारण कर सकते हैं और उनका राजा भारत के अन्य सभी राजाओं से अधिक शक्तिशाली है। तो आज हम बात करने वाले हैं इतने महान साम्राज्य के बारे में जिसने लगभग दक्षिण भारत में तीन सौ वर्षों तक शासन किया। तीन सौ वर्षों तक उसने वहां शासन किया। और गुड मॉर्निंग संदीप। हाँ, तो तीन सौ वर्षों तक उसने वहां शासन किया और कैसे वो साम्राज्य आपका नष्ट हो गया, कैसे वो साम्राज्य जो लगभग पूरे दक्षिण भारत में फैला हुआ था वो साम्राज्य एक छोटे से क्षेत्र में आकर सिमट गया। तो सबसे पहले हम जानेंगे उस युद्ध के बारे में जिसने विजयनगर साम्राज्य के इतिहास को, विजयनगर साम्राज्य का जो क्षेत्र है उसे बहुत छोटे क्षेत्र में लाकर समेट दिया। तो हम बात कर रहे हैं रक्षसी तंगड़ी का युद्ध जो कि हुआ था पच्चीस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। रक्षसी और तंगड़ी दो गांव हैं जिस कारण इसका जो नाम है वो रक्षसी तंगड़ी का युद्ध पड़ा और इन्हीं गांवों में वो युद्ध लड़ा गया था। गुड मॉर्निंग राहुल। इस युद्ध में बहमनी साम्राज्य एक तरफ थे बहमनी साम्राज्य के चार राज्य अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा और बीदर, दूसरी तरफ थे आपका विजयनगर साम्राज्य। तो इस साम, इस युद्ध में बहमनी ने विजयनगर को हरा दिया और उस समय जो विजयनगर के शासक थे राम राय, उनकी हत्या कर दी गई। विजयनगर को लूटकर ध्वस्त कर दिया गया और आज भी हमें कर्नाटक के हम्पी क्षेत्र में इसके अवशेष प्राप्त होते हैं। तो अब हम ये जानेंगे कि ये जो साम्राज्य था इतना बड़ा और बहमनी साम्राज्य, इन दोनों के बीच में युद्ध के क्या कारण हुए, कौन-कौन से ऐसे राजा थे, कौन-कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य को इतना बड़ा साम्राज्य बनाया। कृष्णदेव राय और देवराय द्वितीय जैसे बड़े-बड़े जो शासक हैं वो इस आपके साम्राज्य में हुए, जिन्होंने विजयनगर को इतना समृद्ध बनाया कि वहां और उसके स्थापत्य कला में वृद्धि करी, कई सारे साहित्य उस समय रचित रचना करी गई। तो हम सबसे पहले देखेंगे, देखो विजयनगर का जो एम्पायर है आप मैप में देखिए, ये जो आपको इंडिया का मैप दिख रहा है इसमें ये जो नीचे का एरिया ये है ना रेड कलर से, ये पूरा का पूरा आपका विजयनगर है, ठीक है। यहाँ ये बड़ा है, देखो विजयनगर साम्राज्य, ये है आपका हम्पी जो कि अभी कर्नाटक में पढ़ते हैं। आ, नहीं बेटा आज एमसीक्यूज नहीं होंगे, आज हम विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है।
तो ये हो गया आपका विजयनगर, ये है आपका विजयनगर साम्राज्य, ये हम्पी में पड़ता है। ये आपका देखो पूरा का पूरा साउथ इंडिया लगभग क्या है, पूरा का पूरा विजयनगर साम्राज्य ने कैप्चर कर रखा है। ये आपका बहमनी साम्राज्य है, ये ऊपर जो आपको दिख रहा है ये आपका बहमनी साम्राज्य है। देखो अहमदनगर, बीजापुर, बीदार, गोलकुंडा और बरार, तीन पाँच जो है इसके आपके बहमनी साम्राज्य में आपके राज्य आया करते थे। तो चलिए अब हम बात करते हैं विजयनगर साम्राज्य की। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप lt sst की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करके हमारे कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और अगर आपको lt pedagogy के नोट्स चाहिए तो उनको भी आप हमारे ऐप पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं विजयनगर साम्राज्य। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी थी हरिहर और बुक्का दो भाइयों ने 1336 ईस्वी में। ये दोनों काम्पली यानी कर्नाटक राज्य में मंत्री थे। मोहम्मद तुगलक ने जब काम्पली को हराया तो वो हरिहर और बुक्का दोनों को अपने साथ दिल्ली ले गया और वहाँ जबरदस्ती उन्हें मुसलमान बना दिया। फिर कुछ समय बाद जब दक्षिण में विद्रोह होने लगे तो इन्हें इन दोनों को विद्रोह इन दोनों को वहाँ विद्रोह दबाने के लिए भेजा गया, जिससे दक्षिण की स्थिति का लाभ उठाकर विजयनगर साम्राज्य की इन दोनों ने वहाँ स्थापना कर दी और विद्यारण्य के प्रभाव में आकर ये फिर से इन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया। तुंगभद्रा नदी के दक्षिण दक्षिणी तट पर विजयनगर विजयनगर को बसाया गया। ये वर्तमान में कर्नाटक के हम्पी क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, विजयनगर में क्रमशः चार वंशों ने चार वंशों ने शासन किया, संगम वंश, सालुव वंश, तुलु वंश और अरविदु वंश। ये जो संगम वंश है उसे आप संगम काल से कंफ्यूज मत करना, वो अलग है और ये अलग है। तो सबसे लंबे समय तक शासन किया आपके संगम वंश ने, सबसे कम समय तक शासन किया आपके सालुव वंश ने। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं संगम वंश की। तो संगम जो वंश है उसके जो पहले राजा हुए वो हरिहर प्रथम हुए। देखो हरिहर और बुक्का ने जब विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी तो वहाँ पर इन्होंने संयुक्त शासन करा। ठीक है, तो हरिहर प्रथम आपके पहले राजा बने। तो हरिहर प्रथम ने 1336 से 1356 तक राज शासन किया। इनकी राजधानी सर पहले जो थी वो एनेगोंडी थी। फिर फिर इनके शासनकाल के सातवें वर्ष में इन्होंने विजयनगर साम्राज्य को अपनी राजधानी बना लिया। ये एक योग्य शासक थे। इन्होंने बादामी, उदयगिरी और गुटी के जो दुर्ग है उनको दृढ़ किया और कृषि में उन्नति के बहुत सारे प्रयास करे। इनके पिता का नाम संगम था, जिस कारण से इस वंश का नाम संगम वंश पड़ा। हाँ बेटा, ये नोट्स मिल जाएँगे आपको, ये सारे के सारे ना आप ऐप हमारा डाउनलोड करोगे ना वहाँ आपको सारे नोट्स मिल जाएँगे। इन्होंने राजा या महाराजा धीराज की उपाधि धारण नहीं करी क्योंकि नया नया उस समय इन्होंने एक शासन स्थापित किया था, तो इन्हें राजा और महाराजा धीराज की उपाधि धारण करना शायद उस समय उचित नहीं लगा। 1346 ईस्वी में इन्होंने होयसल साम्राज्य को भी विजयनगर साम्राज्य में मिला लिया। अगले राजा हुए बुक्का प्रथम। बुक्का प्रथम ने 1356 ईस्वी से 1377 ईस्वी तक शासन किया। इसने जो सरदार है उनकी जो स्वतंत्र प्रवृत्ति थी, यानी कि वो अपने मन से कुछ भी किया करते थे, उस पर अंकुश लगाया।
साम्राज्य को केंद्रीकरण, साम्राज्य का केंद्रीकरण करने का काम किया, यानी जो शक्ति है वो केंद्र में लाने का प्रयास किया सारी, और इन्होंने तमिलनाडु राज्य को भी अपने राज्य में मिला लिया। इन्होंने मदुरा विजय करी, मदुरा को भी जीत लिया, मदुरा आपके तमिलनाडु में ही पड़ता है। और इनके जो बेटे हैं कंपन, उनकी वाइफ थी गंगा देवी, उन्होंने इनकी मदुरै विजय पर एक बुक लिखी जिसका नाम है मदुरै विजयम। इस बुक को याद रखना, आपके एग्ज़ाम से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। अब ये जो मदुरै विजयम है ये संस्कृत भाषा में लिखी गई और फिर क्या हुआ, इनका जो इन्होंने क्या किया कि जो बुक्का प्रथम है उन्होंने वारंगल के राजा से समझौता किया और उन्होंने मोहम्मद शाह वारंगल का जो राजा है उससे समझौ, उससे कहा कि बहमनी शासक जो मोहम्मद शाह है उससे क्या करो, कृष्ण तुंगभद्रा दोआब क्या करो, हमें दे दो। अब जो कृष्ण भद्रा कृष्ण तुंगभद्रा जो दोआब था वो काफ़ी उपजाऊ था, क्योंकि जो भी आपके नदियों के दोआब होते हैं उसकी मिट्टी सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है। तो इसी के कारण क्या हुआ, विजयनगर और बहमनी साम्राज्यों में आपस में संघर्ष होना प्रारंभ हो गया। फिर वैसे भी दोनों एक दूसरे के पड़ोसी थे तो इनमें संघर्ष होने लगा। फिर क्या हुआ, जो ये युद्ध हुआ इन दोनों के मध्य, उस युद्ध में बहमनी शासक ने सबसे पहले सर्वप्रथम तोपों का प्रयोग किया और बुक्का ने हिंदू धर्म की सुरक्षा का दावा किया और वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि ग्रहण कर ली। इनके साम्राज्य में सभी धर्मों को स्वतंत्रता प्राप्त थी, सभी लोग अपना धर्म मान सकते थे और यही आगे चल के विजयनगर साम्राज्य की धार्मिक नीति भी बनी। इन्होंने तेलुगु साहित्य को प्रोत्साहन दिया। इन्होंने भी किसी भी प्रकार की राजा महाराजा जैसी उपाधि धारण नहीं करी। चंपा जो आपका नोटिफिकेशन है ना वो हमें पता चला है कि दिसंबर में आपका नोटिफिकेशन मेरे ख्याल से आ जाएगा और पेपर आपका मार्च में ही होगा, दस मार्च को। तो आप लोग अपनी तैयारी कंप्लीट रखो। पेपर का क्या है, एग्ज़ाम वो आयोग वाले कभी भी उनको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, वो नोटिफिकेशन निकालेंगे, उसी दिन फॉर्म भी निकाल देंगे और फटाफट एक आध वीक में फॉर्म फिल करवा के आपके पेपर करा देंगे, ठीक है। तो इससे बेटर है कि आप इन सब में ध्यान मत दो कि फॉर्म कब आएँगे, नोटिफिकेशन कब आएँगे। आप बस अपनी तैयारी पूरी रखो कि जैसे ही आपके फॉर्म आए, नोटिफिकेशन आए, आपका एग्ज़ाम हो तो आपका सिलेक्शन क्या हो जाए, कंफर्म हो जाए, ठीक है, उसके चांसेस बिल्कुल बढ़ जाए। चलिए, और संदीप इसके एमसीक्यूज भी होंगे, सारे एमसीक्यूज होंगे, धीरे धीरे करके आप जुड़े रहिए हमारे साथ। देखो हरिहर द्वितीय जो है इन्होंने शासन किया 1377 से 1404 तक। ये बुक्का का, बुक्का के पुत्र थे। इन्होंने सबसे पहले विजयनगर साम्राज्य में महाराजा धीराज और राज परमेश्वर जैसी उपाधियाँ धारण करी। इसने गोवा को भी अपने साम्राज्य में मिला लिया। ये एक महान योद्धा थे। इनकी मृत्यु के बाद क्या हुआ, इनके जो पुत्र थे उनमें गद्दी के लिए संघर्ष छिड़ गया, जिसमें क्रमशः विरूपाक्ष और बुक्का द्वितीय कुछ कुछ समय के लिए शासक बने। उसके बाद लेकिन अंत में देवराय प्रथम लंबे समय के लिए आपके शासक बने।
तो अगले शासक हैं आपके देवराय प्रथम। इनका जो शासनकाल था वो था 1404 से 1422 ईस्वी तक का। इन्होंने क्या किया, जो घुड़सवार सेना थी ना उसको शक्तिशाली बनाया और जो तुर्की यानी टर्की के जो धनुधारी थे, जो धनुष बाण चलाते थे, उनको भी अपनी सेना में भर्ती करना शुरू किया। और इनके समय में दक्षिण भारत जो विजयनगर है वो दक्षिण भारत की विद्या का, दक्षिण भारत के विद्या का केंद्र बन गया। मानी यानी कि वहाँ कई सारे साहित्य ग्रंथों की रचना होनी शुरू करी, कई सारी जो भाषाएँ वो लिखा, लिखना पढ़ना ये सब सिखाया जाने लगा। 1410 ईस्वी में इन्होंने क्या किया, तुंगभद्रा नदी पर बाँध बनवाया और सिंचाई हेतु नहरें निकाली, जिससे विजयनगर साम्राज्य में पानी पीने की समस्या और सिंचाई के लिए जो पानी की समस्या है वो दोनों ही सॉल्व हो गई। इन्होंने क्या किया, बहमनी शासक जो फिरोज शाह बहमन के साथ इनका तुंगभद्रा दोआब के कारण युद्ध हुआ और इस युद्ध में ये जो देवराय प्रथम है वो हार गए और हारने के बाद इनके बीच में संधि हुई। देखो जब जब कोई युद्ध हुआ है तो उसके बाद आपकी संधि होती है, संधि हुई। इस संधि में देवराय प्रथम को अपनी पुत्री का विवाह सुल्तान के साथ करना पड़ा और इस युद्ध को सोनार की पुत्री का युद्ध भी कहते हैं। इसके साथ बड़ी इंटरेस्टिंग सी मतलब कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जो सुन, एक सुनार, कोई वहाँ सुनार था, उसकी पुत्री के, उसकी पुत्री के साथ देवराय प्रथम और ये जो सुल्तान है आपका फिरोज शाह, वो दोनों ही क्या करना चाहते थे, विवाह करना चाहते थे। तो इसको लेकर शायद इनके बीच में युद्ध हुआ, इसीलिए इस युद्ध का नाम क्या रखा गया, सोनार की पुत्री का युद्ध रखा गया। लेकिन जो आप किसी भी बुक में देखोगे तो आपको बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा, इसका उल्लेख इतिहासकार बहुत ज्यादा नहीं करते हैं। एक चीज और आपके इंपॉर्टेंट है कि देवराय प्रथम के दरबार में एक यात्री आए थे, इटली यात्री, जो कि थे निकोलो कोंटी, ठीक है, जिनके बारे में मैंने भी बताया ना कि उन्होंने विजयनगर के बारे में क्या लिखा। तो निकोलो कोंटी किसके दरबार में आए थे, देवराय प्रथम के दरबार में आए थे। इनको याद रखना अच्छे से। अगले जो शासक हुए वो हुए आपके देवराय द्वितीय। और देवराय प्रथम की कुछ कुछ समय जब उनकी मृत्यु हुई तो उसके बाद कुछ समय के लिए रामचंद्र और वीर विजय शासक बने, लेकिन इनकी जल्दी मृत्यु हो गई और इनकी मृत्यु के बाद वीर विजय का पुत्र था देवराय द्वितीय, ये शासक बना और ये संगम वंश का सबसे महान शासक था। और इसके शासनकाल में फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक भारत आए और खुरासान के जो सुल्तान, ये जो फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक थे वो खुरासान के सुल्तान थे उसमें मिर्जा शाहरुख, उनके राजदूत के रूप में आए थे, ठीक है। इन्होंने क्या किया, देवराय द्वितीय ने सबसे पहले मुसलमानों को भी सेना में भर्ती करना शुरू कर दिया। और जो हमने राक्षसी तंगड़ी का युद्ध पढ़ा था ना, उस युद्ध में कुछ इतिहासकार ऐसा लिखते हैं कि जो मुसलमान थे, जो उनकी मतलब जो विजयनगर की सेना में जो मुसलमान थे, उन्होंने क्या किया, युद्ध के समय बहमनी साम्राज्य का साथ दिया, ठीक है। और इन्होंने क्या करा, देवराय द्वितीय ने सबसे पहले जो मुसलमान है उनकी भर्ती करना शुरू कर दिया और इनको जागीरें देनी भी शुरू करी। और देवराय द्वितीय के शासनकाल के बाद ही संगम वंश का पतन होने लग गया था, ठीक है। और इनके दरबार में हर विलास ग्रंथ के लेखक कवि श्रीनाथ भी मौजूद थे। कवि श्रीनाथ आपके तेलुगु के बहुत महान कवि हुए।
इन्हें कवियों का राजा यानी कि सार्वभौम की उपाधि से भी अलंकृत किया गया। किसके द्वारा? देवराय द्वितीय के द्वारा। देखो, देवराय द्वितीय के बाद उसका भाई विजय द्वितीय कुछ समय के लिए गद्दी पर बैठा। उसके बाद उसका देवराय का बेटा बैठा, ठीक है। फिर आपके मल्लिकार्जुन को शासक बने, इन्हें कहते हैं प्रौढ़ देवराय। तो ध्यान रखना, प्रौढ़ देवराय किसे कहा जाता है? प्रौढ़ देवराय कहा जाता है मल्लिकार्जुन को। इनका जो शासनकाल था वो था चौदह से लेके चौदह सौ पैंसठ ईस्वी तक का, ठीक है। फिर उसके बाद जो शासक बने वो बने विरूपाक्ष द्वितीय। देखो, आपको क्रम से आपको शासक याद करने की जरूरत नहीं है, कौन कौन से शासक ने क्या क्या कार्य किए वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। या जैसे कि इन्हें प्रौढ़ देवराय कहते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्रौढ़ देवराय किसे कहा जाता है, तो किसे कहते हैं? मल्लिका अर्जुन को कहते हैं, ऐसे करके याद रखना। और जो मैंने आपको चार वंश बताए ना, संगम वंश, सुलु वंश, तुलु वंश और अरिविडो वंश, आपको इन वंशों का क्रम भी याद रखना है क्योंकि पेपर में कई बार क्रम भी पूछ लेते हैं, ठीक है। अब जो विरूपाक्ष द्वितीय हैं ये संगम वंश के अंतिम शासक थे। अंतिम और पहले शासक जरूर याद रखना। इस समय फैली अराजकता का लाभ उठाकर जो चंद्रगिरी के गवर्नर थे नरसिंह, उन्होंने क्या करा, विरूपाक्ष द्वितीय को मारा और सालू वंश की स्थापना कर दी, ठीक है। सालू वंश में आपके केवल दो ही शासक हुए, एक हुए आपके नरसिंह, दूसरे हुए इनके अल्पायु पुत्र इम्माडी नरसिंह। इम्माडी नरसिंह की नरसिंह की जो आयु थी वो कम थी, तो इनका जो सेनापति था नरसा नायक, वो क्या बना, उसके संरक्षक के रूप में उसने शासन करना शुरू कर दिया। तो नाम का संरक्षक था, बाकी शासन शासक की जो जितनी भी शक्तियां होती हैं उन सब का प्रयोग कौन करता था, नरसा नायक करता था। और जैसे ही इम्माडी नरसिंह फिर बड़े होने लगे तो उनके दोनों के बीच में क्या हुआ, विवाद उत्पन्न हो गया कि मैं शासन चलाऊंगा, मैं मैं हूँ शासक। तो और नरसा नायक बहुत टाइम से क्या कर रहा था, एज अ शासक ही रूल कर रहा था, तो इन दोनों के बीच में विवाद हुआ। और नरसा नायक ने क्या किया, जो इम्माडी नरसिंह थे उन्हें नजरबंद कर दिया। और कुछ समय बाद नरसा नायक का पुत्र था वीर नरसिंह, उसने क्या किया, इम्माडी की हत्या कर दी, ठीक है, इम्माडी की हत्या कर दी और फिर तुलु वंश की उन्होंने नींव रखी। तो ध्यान रखना, तुलु वंश की नींव रखी। तुलु वंश आपका 1505 से पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी तक चला और वीर नरसिंह क्या थे, इस वंश के संस्थापक बने। इनका जो संपूर्ण काल था वो अशांति और सरदारों का विद्रोह दबाने में लग गया, क्योंकि इन्होंने क्या करा, जो सुलु वंश था उसके जो शासक थे उसकी हत्या कर दी। अब उसकी हत्या कर दी जो, तो जो भी सरदार है वो क्या हुए, इनके खिलाफ हो गए। तो इस, इनका जो टाइम था वो सारा का सारा उस विद्रोह को शांत करने में लगा और 1509 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। अब देखो, अब हम बात करेंगे विजयनगर के सबसे महान शासक की। इसका नाम आपने जरूर सुना होगा, ये है आपके कृष्णदेव राय, जिनका शासनकाल था 1509 से पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी तक। ये वीर नरसिंह के छोटे भाई थे।
इन्होंने क्या करा, कठोर कानून व्यवस्था स्थापित करी, इन्होंने पुर्तगालियों से मित्रता करी और इनके 1510 ईस्वी में बीदर के शासक महमूद शाह को पराजित किया और 1513 से 1518 के मध्य ओडिशा का जो गजपति शासक था उसके विरुद्ध कई प्रकार के अभियान चलाए। वहां के शासक प्रताप रुद्रदेव ने कृष्णदेव राय से संधि करी और अपनी पुत्री का विवाह कृष्णदेव राय से कर दिया, ठीक है। फिर 1520 ईस्वी में इन्होंने गोलकुंडा को भी जीत लिया और इस प्रकार मात्र 10 सालों में इन्होंने क्या करा, अपनी जो प्रभुसत्ता है उसको सिद्ध कर दिया और विजयनगर को फिर से एक समृद्ध जो शास-, समृद्ध, हाँ, समृद्ध क्षेत्र बनाने में इन्होंने क्या किया, सहयोग प्रदान किया बहुत बड़ा। अब देखो कृष्णदेव राय खुद भी बहुत विद्वान थे और ये विद्या प्रेमी थे और इन्होंने कलाओं को संरक्षण भी प्रदान करा। इनके दरबार में आपके आठ महान विद्वान रहा करते थे जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, अष्ट दिग्गज कहा जाता है। इसी में आपके तेलुगु कवि पेडन्ना जो थे वो प्रमुख थे और कृष्णदेव राय को आंध्र भोज भी कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने स्वयं तेलुगु भाषा में एक बुक लिखी जिसका नाम था आमुक्त माल्यद, ठीक है। और इन्होंने संस्कृत एवं अन्य जो भी दक्षिण भाष-, दक्षिण भारतीय भाषाएं थी सबको प्रोत्साहन भी प्रदान करा। इनका जो समय है उसे तेलुगु साहित्य में क्लासिक युग भी कहा जाता है, ठीक है। अब क्लासिक युग इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस समय तेलुगु साहित्य बहुत फला फूला और अपने चरम पे जा, चरम तक पहुंचा। कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस और बारबोसा भारत आए थे। इन्होंने इनके साम्राज्य की खूब प्रशंसा करी है। जो बारबोसा है वो कृष्णदेव राय को धर्मनिरपेक्ष शासक बताते हैं और डोमिंगो पायस के अनुसार वो एक महान शासक और न्यायप्रिय राजा थे, ठीक है। इनकी, इन्होंने अपनी माता नागल देवी के नाम पे नागलपुर नामक नगर की स्थापना करी, जहां इन्होंने भव्य भवनों और कई सारे मंदिरों का निर्माण करा। तो कृष्णदेव राय आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हर एक, हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो उसको बहुत अच्छे से याद रखें। फिर देखो, फिर अगले शासक आए अच्युत देव राय। तो ये कृष्णदेव राय के ही चचेरे भाई थे। इनके समय क्या हुआ, अब एक महान राजा गया, उसके बाद थोड़ा दुर्बल राजा आया, तो इनके समय आंतरिक अशांति फैल गई और जो इस पे आंतरिक अशांति फैली। अब चूंकि कृष्णदेव राय के चचेरे भाई थे, तो जो कृष्णदेव राय के दामाद थे राम राय, उन्होंने क्या करा, विद्रोह कर दिया और इनसे काफी बहस हुई उनके अच्युत देव राय से। तो अच्युत देव राय ने क्या किया, उन्हें भी अपना सत्ता में सहयोगी बना लिया। फिर दोनों क्या करने लगे, मिलकर शासन करने लगे। अब उसके बाद जो अगले शासक आए वो आए सदाशिव। इस समय जो सत्ता थी वो वास्तविक रूप से राम राय के हाथों में ही थी और ये सदाशिव हैं ये अच्युत देव राय के भतीजे थे, ठीक है।
अब देखो ये जो रामराय है वो योग्य शासक था, परंतु एक असफल कूटनीतिज्ञ था। इसने क्या करा, इसने ये सोचा कि ये बहमनी साम्राज्य के जो पाँच राज्य हैं जिनमें अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर और बरार आते हैं, तो इसने क्या सोचा, इसने सोचा कि मैं इनके बीच आपस में क्या डालता हूँ, फूट डालता हूँ। तो आपस में इनकी फूट डालने के चक्कर में पहले फूट डालूँगा, फिर एक दूसरे के विरुद्ध क्या करूँगा, इनकी सहायता करूँगा और इनको आपस में लड़ाकर क्या करूँगा, मार दूँगा। तो ये इसकी सबसे बड़ी गलती थी। इसकी इस गलती की वजह से क्या हुआ कि जो बहमनी साम्राज्य है वो आपस में एकजुट हो गया, क्योंकि वो सभी क्या थे, विजयनगर साम्राज्य से परेशान थे, मतलब परेशान हो गए, तो वो सारे के सारे क्या हो गए, और कई सारे उनके कारण थे, क्योंकि वो जो दुआब था आपका कृष्णा तुंगभद्रा नदी का, वो दुआब भी उनको चाहिए था, और पड़ोसी हैं तो अपनी सत्ता, हर कोई अपना साम्राज्य क्या करना चाहता है, बढ़ाना चाहता है, और परस्पर फूट डालने के विरुद्ध क्या करी, इसने एक नीति बनाई जो उस समय का तात्कालिक कारण बना राक्षसी तंगड़ी के युद्ध का। और इसके बाद आपका राक्षसी तंगड़ी का युद्ध हुआ, जिसको मैंने आपको पहले पढ़ा दिया है। फिर राक्षसी तंगड़ी का युद्ध जब पैंसठ ईस्वी में खत्म हुआ, उसके बाद कुछ समय बाद अरविदु वंश की स्थापना हुई। अरविदु वंश, इस वंश की स्थापना हुई तिरुमल के, तिरुमल ने करी पेनुकुंडा में, ठीक है। ये जो पेनुकुंडा है वो संभवतः आपके आंध्र प्रदेश में पड़ता है। ये इस शासन का अंतिम वंश था और इस वंश के शासक वेंकट द्वितीय ने चंद्रगिरी को अपनी राजधानी बनाया, ठीक है। और जो आपका विजयनगर साम्राज्य है उस वंश का अंतिम शासक हो गया आपका श्रीरंग द्वितीय। कहीं कहीं आपको ऑप्शन में रामराय भी आएगा तो आप रामराय भी टिक लगा सकते हो, ठीक है। अरविदु वंश तालीकोटा युद्ध के बाद कुछ समय के लिए सिर्फ स्थापित हुआ और ये एक बहुत सीमित क्षेत्र में स्थापित रह हो गया, बहुत एक सीमित क्षेत्र तक ही सिमट गया था। और जब जिस समय अरविदु वंश का जो आखिरी शासक है श्रीरंग द्वितीय, वो राजा था, तो उसके समय मैसूर, मदुरै, तंजौर ये जो राज्य है वो स्वतंत्र हो गए थे और विजयनगर साम्राज्य का जो साम्राज्य है वो लगभग बिल्कुल समाप्त हो गया था। तो ये था इस वंश का इतिहास कि कैसे कैसे कौन कौन से महान राजा आए। तो दो जो राजा है वो आपको याद रखने हैं। एक कृष्णदेव राय ने क्या क्या किया ये ध्यान रखना, देवराय द्वितीय, देवराय प्रथम और हरिहर और बुक्का के बारे में अच्छी अच्छे से चीजें याद रखना, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी आर्थिक स्थिति की। तो विजयनगर एक समृद्धशाली राज्य था। इसकी जो सर्वाधिक प्रशंसनीय मुद्रा प्रणाली थी, इसकी जो मुद्रा प्रणाली थी ना वो बेहद प्रशंसनीय थी। और इनका जो सर्वाधिक प्रसिद्ध सिक्का है वो था स्वर्ण का, गोल्ड का सिक्का था जिसे बोलते हैं वरा, और इसका वजन था बावन ग्रेन। और इसे विदेशी यात्रियों ने हूण, परदोस या पगोडा के रूप में क्या किया, उल्लेख किया है, उल्लेख किया है इसका। अब देखो चांदी के छोटे छोटे सिक्के भी चलते थे जिन्हें तार कहा जाता था। हरिहर के जो स्वर्ण सिक्के थे उनमें आपको हनुमान और गरुड़ के चित्र दिखेंगे। तुलु वंश के सिक्कों पर आपको गरुड़, उमा महेश्वर, वेंकटेश और बालकृष्ण की आकृतियाँ देखने को मिलती हैं। अरुविडी को जो आरू विडो आरू विडो के जो सिक्के हैं उस पर आपको वेंकटेश और बालकृष्ण की आकृतियाँ देखने को मिलेंगी। और जितने भी यात्री विजयनगर आए, उन यात्रियों ने विजयनगर के साम्राज्य के वैभव की प्रशंसा करी कि प्रजा भी बहुत धनवान थी, सोने के अतिरिक्त हीरा, मोती और कीमती पत्थर अधिक प्रचलन में थे, खाद्य पदार्थों की कोई कमी नहीं थी और जो वस्तुओं के मूल्य थे वो भी क्या थे, कम थे। कपड़ा, चावल, सोरा, चीनी, मसाले और इत्र जो थे वो विदेशों को भेजे जाते थे और वहाँ से क्या निर्यात किया जाता था, वहाँ से सॉरी वहाँ से आयात किया जाता था घोड़े, मोती, तांबा, कोयला, पारा, रेशम और विदेशों से मंगवाए जाते थे। व्यापार जो था वो जल और थल दोनों माध्यमों से हुआ करता था। तो ये वहाँ की आर्थिक स्थिति है। तो विजयनगर साम्राज्य की जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत अच्छी हुआ करती थी। अब देखो साहित्य और कला की दृष्टि से भी विजयनगर क्या हुआ, जो राज्य था वो बहुत ही प्रगतिशील था। अभी हमने पढ़ा कि तेलुगु साहित्य का वो क्लासिक युग माना गया। उस समय जो भी आपकी तेलुगु साहित्य है और जितनी भी आपके दक्षिण भारतीय लैंग्वेजेस हैं, उन्होंने वो अपने चरम तक पहुँची और विभिन्न शासकों द्वारा संस्कृत, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ भाषाओं में रुचि ली गई। प्रारंभिक काल में ही जो वेदों के प्रख्यात टीकाकार सायण और माधव और माधव विद्यारण्य हुए, ठीक है। राजा बुक्का जो थे उन्होंने भी क्या करा, तेलुगु साहित्य के विकास को प्रोत्साहन दिया और तेलुगु के एक महान कवि थे नच्छन सोम, उन्हें संरक्षण प्रदान किया। देवराय द्वितीय भी ने भी कवियों को संरक्षण प्रदान किया। कृष्णदेव राय के बारे में तो हम पढ़ ही चुके हैं कि उनके दरबार में अष्ट दिग्गज थे, ठीक है, आठ कवि थे। इन ये खुद भी क्या लिखते थे, इन्होंने खुद भी इन्होंने खुद भी बुक्स लिखी तेलुगु में। तो एक बुक लिखी इन्होंने आमुक्त मालदया और इनकी संस्कृत में एक बुक है जाबवती कल्याणम, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। और लिपाक्षी कला शैली का विकास हुआ जो कि आपके रामायण और महाभारत से संबंधित है। और कई सारे मंदिर बने जिसमें से विट्ठल स्वामी मंदिर और हजार स्तंभों वाला जो मंदिर है वो बेहद इंपॉर्टेंट है। इनकी स्थापत्य कला अभी भी बहुत सुंदर है, अगर आप अभी भी आपको देखने का अवसर मिला आप देखेंगे तो बहुत सुंदर कलाकृतियां हैं। और राजकवि पद्दन ने मनुचरित और हरि कथा शरणम जैसी पुस्तकें लिखी। और मंडप के अलावा कल्याण मंडप का प्रयोग होने लगा, विशाल अलंकृत स्तंभों का प्रयोग हुआ, एकात्मक कला बनी। एकात्मक कला का मतलब है कि एक ही पत्थर से कोई पूरी की पूरी आ, कला बनाना, मतलब पूरा का पूरा कोई स्ट्रक्चर है वो सिर्फ एक पत्थर से बनाना, उसे एकात्मक कला कहते हैं। निर्मित स्तंभ बने, मूर्तियां बनी। तो ये क्या है कि विजयनगर साम्राज्य में साहित्य कला सभी क्या हुए, बहुत प्रगतिशील रहा। और ऐसा तभी होता है जब वहां का जो शासक हो वो अच्छा हो और उस समय का साम्राज्य समृद्ध हो, तभी साहित्य और कला के क्षेत्र में भी क्या होती है, प्रगति होती है। अब विजयनगर का जो प्रशासन था वो राजतंत्रात्मक था। राजा को परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद हुआ करती थी। विजयनगर साम्राज्य राज्यों और मंडलम में विभक्त था। अगर आपने मेरी चोलाज वाली वीडियो देखी है तो जो चोल साम्राज्य का उनका जो प्रशासन था वही प्रशासन इनका भी था, बस डिफरेंस ये था कि इस समय जो ग्राम स्वशासन था ना वो क्या हो गया था, वो दुर्बल हो गया था और जो नायक हुआ करते थे उनके पद वंशानुगत हो गए थे। ठीक है, तो आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो ये था आपका विजयनगर साम्राज्य। अगली वीडियो में मैं कोशिश करूंगी कि बहमनी साम्राज्य लेके आऊं और इस और इस वीडियो से संबंधित एमसीक्यूज भी उसमें कराऊंगी। Thanks for watching and keep learning.